तो आज ना काफ़ी अच्छी धूप निकली है और साथ साथ ना पवन भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, तो इसलिए हम लोग आ गए हैं छत पे। घर में बैठने का मन भी बिल्कुल भी नहीं कर रहा है क्योंकि अंदर ना बहुत ठंड है, तो इसलिए हम लोग अंदर आ, बाहर आ गए। बाहर माने छत पे। छत पे आने के बाद देखा माधव, माधव के पैरों में चप्पल नहीं था। फिर मैं नीचे गई, नीचे से फिर सैंडल लेके आई क्योंकि उसके पास चप्पल है लेकिन वो चप्पल अच्छे से पहन नहीं पाता है, अभी भी छोटा है, पता नहीं कितना छोटा है। इतने से बच्चे तो अभी तक माँ बाप ही करते हैं, लेकिन ये तो माँ बाबा कुछ भी नहीं करता है। देखो मेरे पति कर रहे हैं ब्लॉगिंग, तो मैं भी सोच रही थी कि चलो मैं भी थोड़ा ब्लॉग बना दूँ। और देखो ये यहाँ छत पे आने के बाद ना मेरा ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट काम होता है कि इस झंडे को अच्छे से लहराना। तो देखो अभी कितना अच्छा लहरा रहा है। तो सबका देखती हूँ लहराते हुए, तो मेरा क्यों नहीं लहराएगा, तो इसलिए मैंने भी अपना झंडा लहरा दिया है। ये तो झंडा अगर मैं ना दिखाऊँ तो छत पे आने का क्या ही मज़ा आता है, बोलो आप सब, सही बोला ना। तो यहाँ पे देखो माधव अभी बैठ गया है नीचे खेलने के लिए और पता नहीं नीचे पता नहीं क्या फेंक रहा है पत्थर बार बार। मुझे तो बहुत गुस्सा आता है क्योंकि ये ना नीचे कुछ भी फेंक देता है। जैसे कि देखो ये गाड़ी के ऊपर इसने पता नहीं क्या एक पहिया फेंक दिया है। ये लड़का ना बिल्कुल भी बात नहीं सुनता है, जिस चीज़ को मना करते वो ज़्यादा करके करता है। और देखो ट्रक का हाल क्या किया है, ट्रक भी नहीं छोड़ा। हमने सोचा कि ये थोड़ा हार्ड प्लास्टिक है और अच्छा टिकेगा, लेकिन इसको भी नहीं टिकाया माधव ने, इसको भी तोड़ फोड़ दिया। एक भी खिलौना इसका टिकता नहीं है और बहुत सारे खिलौने तो मैंने कबाड़ वाले भैया को ही दे दिया है। और यहाँ पे मैं चुन्नी लेके आई थी जिससे ज़्यादा धूप लगेगा तो फिर मैं ओढ़ लूँगी, लेकिन इसका कोई काम ही नहीं है, धूप इतना मस्त है ना, अंदर जाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है क्योंकि अभी मुझे बनाना है खाना। मैंने अपने पति को भेजा था आलू लाने मार्केट में और मार्केट से वो आलू लेके भी आ गए। और यहाँ पे देखो माधव का नया नया गेम शुरू हो गया है और ये ना अभी अच्छा अच्छा एक्टिविटी करने लगा है। और जब इसका ईंटे का पहाड़ बन जाता है तो देखो क्लैप करने लग गया था, तो मैं दिखा नहीं पाई क्योंकि पति आ गए थे सामने। देखो बार बार देखो नीचे कुछ ना कुछ फेंक रहा है, बड़ा बड़ा पत्थर। और हमारे यहाँ पे ना मतलब गाय ही गाय भर गया है, पता नहीं ये लोग कहाँ से आए हैं और काफ़ी सारे हैं। कल तो बहुत सारा गाय था, झुंड बना के चल रहे थे रोड से। मेरे बच्चे को अगर दिन भर खेलने दिया जाए ना तो वो दिन भर खेल सकता है। और देखो यहाँ पे आके ना ये पत्थर वत्थर मुंह में दे देता है, बहुत गुस्सा आता है मुझे। अभी तक सुसु नहीं किया है, बड़ी खुशखबरी है, लेकिन कर देगा, टेंशन मत लो, मैं दिखा दूँगी आप लोगों को। पैंट में सुसु बहुत करता है ये। और मेरे पति फिर से शुरू हो गए अपने गार्डन का, अपने पॉट का काम करना, मतलब रिपोर्टिंग करना। तो इनको रिपोर्टिंग करना बहुत पसंद है मुझे लगता है। और माधव को खतरों के खिलाड़ी खेलना बहुत पसंद है और मुझे मुझे क्या इन दोनों को डांटते हुए ज़्यादा पसंद है क्योंकि मैं क्या कर सकती हूँ बताओ, इनके जैसा काम मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकती। मैं बहुत बेसहारी इंसान हूँ, मैं क्या करूँ बताओ। एक डेढ़ घंटे से हम दोनों ऊपर थे और माधव के पापा नीचे क्योंकि वो काम कर रहे थे। तो मुझे धूप सेकना बहुत पसंद है। अभी मुझे जाना है अंदर और अंदर मुझे खाना भी बनाना है। तो चलो बाय बाय।